दोस्तो प्रित्वी हमारे सौर मंडल का एकलोता ऐसा ग्रह है जहाँ पे पानी लिक्विड फॉर्म में मौजूद है और ये पानी हमारी प्रित्वी के 71% हिस्से को घेरे हुए है जिसमें से 95.5% पानी तो हमारे समुदर में है तो इतने सारे पानी को कंट्रोल करने में कभी-कभी हमसे गलती भी हो जाती है और कई बार हुई भी है जिसने हमें बहुत बुरी तरह से effect भी किया है तो दोस्तो आज मैं आपसे ऐसे ही कुछ पानी की आपदाओं के बारे में बात करने वाला हूँ जिससे हमारी जान और माल को काफी नुकसान हुआ है तो दोस्तों इन पाने की भ्यानक आपदाओं के बारे में जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है जो की अपने पीछे 1.1 ट्रिलियन गैलन पानी को रोख सकता है और यहीं से इसकी रेंज में आने वाले हरे कजबे और शेहरों तक पानी पहुँचाया जाता है और दोस्तो 7 फरवरी 2017 को तेज बारिस ने इस डैम के में स्पिलवे को नुफसान पहुचा दिया था जिसके बाद हालात तेजी से खराब होने लगे थे और इस प्राकर्तिक आबदा को देखते हुए जैम के आसपास रहने वाले करीब 1,88,000 लोगों को उनकी घरों से निकाल कर सुरक्सित इस्थानों पर पहुचा दिया गया था और 11 फरवरी आते आते इस डैम का वाटर लेवल इतना ज़ादा भढ़ गया कि इसमें मौझूद पानी इसके दिवार के उपर से बहने लगा जिसके बाद इस एरिया में पहली बार एमर्जनसी लगाई गयी थी जिसने लोगों की परिशानियों को और भी ज़्यादा भढ़ा दिया था लेकिन दोस्तो ये स्पिल्वे मेंन वाटर स्ट्रीम से कोलैप्स नहीं कर पाई थी जिससे होने वाले नुकसान में काफी कमी आ गई थी जो कि वहां के सिटिजन्स के लिए एक अच्छी खबर थी यूकरेन पाईप एक्सप्लोजन जमीन के फटने से उस जगा पर बबल जैसा बने लगा था जो किसी बैलून की तरह फूलता चला जा रहा था जिसे देखकर 1980 के दशक की एक साइफाई मूवी की याद आ गई थी जिसमें एक बड़े से कीड़े के चलने पर ऐसे ही जमीन फटती हुई चली जाती है दोस्तो बताया जाता है कि इस एक्सप्लोजन के पीछे वाटर सप्लाई काउंसिल की गलती थी जिन्नोंने इस पाइप की जाच किये बिना इसमें तेज प्रेसर से पानी की सप्लाई शुरू कर दी थी जबकि करीब 37 सालों से इस पाइप लैन का यूजी नहीं किया गया था जिससे ये पाइप ब्लॉक हो गई थी और इतना बड़ा हास्ता हो गया था हालाकि इस घटना में कोई भी इंजरी नहीं हुई थी पर दोस्तो माली नुकसान काफी ज़्यादा हुआ था सयानो सुषेंस काया दोस्तो यानिसी नधी पर बना ये बड़ा सा डैम रसिया के खकाशियों में मवजूद है जो की रसिया में बना अब तक का सबसे बड़ा पावर प्लांट भी है और साथी साथ 9th largest हाइडरो इलेक्टरी पावर प्लांट इंदा वर्ल्ड भी है इस डैम को 1978 में ही बना लिया गया था पर इसमें रिपेरिंग के काम चलते रहने की वज़े से इसमें हर वक्त काफी मज़़ूर काम करते रहते थे और इसमें लगे 10 में से 9 टर्बाइन तो लगतार चलते ही रहते थे दोस्तों इस डैम में काम कर रहे एक वरकर को अगस्त 2009 को एक रात अपनी शिफ्ट सुरू करते ही उसे कुछ देर बाद इसकी छट पर वाइब्रेसन महसूस होने लगी और ये वाइब्रेसन धीरे धीरे बढ़ते ही चली गई और इसकी पीछे की वज़त ही अचानक से टर्ब पानी पर सेकेंड की रफतार से निकलता है जिससे इतने प्रेसर से पानी आता है कि आप इससे किसी लोहे की चदर तक काट सकते हैं दोस्तों इस घटना को देखकर डैम की पावर कट कर दी गई थी जिस वजह से इसमें फसे लोगों की परशानी और भी ज़्यादा भड़ गई थी और इससे बाहर निकलने के लिए उन्हें अपने फोन की फ्लेशलाइट का सहारा लेना पड़ा था जिसके बाद इसके सारे दरवाजे बंद करने के लिए गाड को मैनुवली बंद करना पड़ा था जिस वजह से सभी दरवाजे बंद करते करते रात से सुबे 9 इस डैम से आकर टकरा गया, जिसने डैम को तोड़ते हुए इसकी आसपास मौजूद बस्तियों में भी घुज गया, जिससे सैकडो घर बरबाद हो गये और दोस्तो हजारों लोग बेगर हो गये, इसके अलावा इसने कई स्कूल हॉस्पिटल और ब्रिज भी बरबाद कर दि दोस्तो औस्तिलिया की मेलबन शहर की गली में उस वक्त बाड जैसे हालात बन गये थे, जब अजानक एक सुबह यहां रहने वाले लोगों को अपनी गली में एक बड़ा सा फवारा दिखा था, जो वहां मौजूद पाइपलाइन के फटने की वज़े से बन गया था, जिस बंद कराने के लिए इस पर रखी जाने वाली कोई भी चीज ऐसे उड़ जा रही थी जैसे किशी शैंपेन का धकन, और दोस्तो इस फवारे ने अपने आसपास मौजूद कई घरों को पूरी तरह से बरबाद कर दिया था, और इस पाइप का प्रैसर इतना ज़्यादा था कि इस से हर एक मिनट में 35,000 लीटर पानी निकल रहा था, दोस्तो मज़े की बात तो ये है कि इतने बड़े बलाष्ट को रोगने के लिए वाटर कमपनी की तरफ से सिर्फ एक आदमी को भेजा गया था, बैन किया और डैम दोस्तो 8 अगस्त 1975 की रात सैकडो लोगों ने इस डैम को बचाने के लिए अपनी नींद को भुला दिया था, और बालू से भरी बोरियों को लेकर इस डैम को उचा करने की कोसिस कर रहे थे, चूकि इस एरिया में उस रात तब तक का सबसे तेज तुफान रिकॉर्ड किया पर दोस्तो आधी रात बीत जाने के बाद डैम का पानी तेजी से भढ़ने लगा और उसके उपर से बहने लगा, जिसके कुछ देर बाद ही वहां मौझूद लोगों ने एक दिल धहला देने वाली तेज अवाज सुनी, जैसे कहीं बिजली गिरी हो या कहीं धरती फटी हो लेकिन दोस्तो ये तेज अवाज डैम की तूटने की थी, जिसके बाद इससे पानी की एक 20 मेटर उची और 10 किलोमेटर चौने दिवार बन गई, जो की गाउं के गाउं खतम करते हुए आगे भढ़ती चली जा रही थी, दोस्तो इस पानी की छूटने से इसकी आगे आने वाले डैम भी तूटने लगे थे और सिर्फ एक रात में ही करीब 62 डैम बरबाद हो गए थे, जिसमें 25,000 से जादा लोग डूब गए थे दोस्तो दिसमबर 1963 की एक सुबे इस डैम की रखवाली करने वाले लोगों को एक अजीब सी आवाज सुनाई पड़ी जिसने उनका ध्यान अपनी तरफ खीच लिया और ये आवाज इस 31 मीटर उंचे डैम में दरार पड़ने की थी, जिसे देखकर पहरे दारों के होश उड इसकी सूचना मिलते ही पुलिस ने सारी तैकत लगा दी और इसकी आसपास मौझूद गाउं और शेहरों को पूरी तरह से खाली करवा दिया ताकि जादा से जादा लोगों की जान बचाई जा सके दोस्तो इस दरार का पता चलने के महज साड़े चार घंटे में ही ये डैम पूरी तरह से तूट गया जिससे लगभग 50 फिट उची पानी की दिवार आगे भढ़ने लगी और अपने साथ बस्तियों और जंगल को भाके ले गई पर दोस्तो पुलिस और दूसरे लोगों की की पहुंच से दूर कर दिया गया था जिससे इस आबदा में मातर पांच लोगों को अपनी जानगवानी पड़ी थी Mississippi River Flood दोस्तो Mississippi River में April 2011 में आई बार्ड, अमेरिका में आई पिछली एक सदी में record की गई largest और most dangerous बार थी जिसे 1927 और 1993 की flood से compare किया जा रहा था इस नदी का पानी अचानक इसलिए भढ़ गया था क्योंकि April 2011 में यहां दो बड़े तुफान आये थे जिससे काफी बारिश हो गई थी और spring season होने की वज़े से बर्फे भी पिगलने लगी थी और दोस्तो इस तरह इन दोनों के आपस में मिल जाने से नदी का water level बहुत तेजी से भढ़ने लगा था और 14 April 2011 को पहला तुफान आया जो अपने साथ अमेरिका की हिस्टरी का सबसे बड़ा tornado लेकर आया था जिससे South और Mid America में भारी बारिश हो गई थी और दोस्तो इसके बाद दुबारा से 25 April को फिर से एक बड़ा सा tornado आ गया था जिसने इस बाड को और भी विक्राल रूप दे दिया था केदारनाथ flood दोस्तो जून 2013 में आई तबाई ने उतरी भारत को हिला के रख दिया था जिसमें सर्वाइव करने वाले लोग आज भी उस मंजर को याद करके रोने लगते हैं क्यूंकि दोस्तो उन्होंने अपनों को अपनी आखों के सामने इस बाड में बहते देखा था पर फिर भी कुछ कर नहीं सकते थे केदारनाथ में आई इस बाड ने 4000 से जादा गाउं को तबाह करके रख दिया था दोस्तो वैसे इस बाड की आने के पीछे कोई डैम जिमेदार नहीं था इसके पीछे की वज़ा अचानक से हुई तेज बारिस थी जो की करीब एक हफते तक ऐसे ही होती रही थी दोस्तो इस जगा पर मौझूद केदारनाथ मंदिर के दर्शन करने वाले लाखो लोग हर साल यहां आते रहती हैं जिस वज़े से इसमें मरने वालों की संख्या काफी जादा हो गई थी दोस्तो वैसे ओफिसियली 578 लोगों के मरने की पुष्टी की गई है पर दोस्तो असल संख्या इससे कई गुना जादा है वैजेंट डैम दोस्तो वैनिस शहर में बना ये डैम 1959 में वैजेंट नदी पर बनाया गया था जिसके बनने के कुछ साल में ही 1963 में एक बड़े से लैंड स्लाइड ने इस डैम के पानी में मेगा सुनामी क्रियेट कर दी थी जिससे लगभग 50 मिलियन क्यूबिक लिटर पानी डैम के उपर से निकल कर आसपास के कजबे और गाउं में फैल गया था जिससे इस आपदा की चपेट में सैकडो गाउं आ गए थे जिसमें 1910 लोगों की मौत भी रिकॉर्ड की गई थी दोस्तो इस जगा के कमजोर होने के बारे में डैम अथोर्टी को पहले से ही पता था फिर भी ये इस बात को इगनोर करते रहे और इस लापरवाही का भुकतान आम लोगों को अपनी जान खोकर चुकाना पड़ा था और दोस्तो भविष्य में ऐसी आपदाओं को कम करने के लिए हमें प्रकरती से पंगा लेने की बजाए उनके नियमों के हिसाब से चलने की कोशिश करनी होगी और तभी कुछ हो सकता है तो दोस्तों इन प्राकर्तिक आपदाओं के बारे में आपकी क्या सोच है हमें कमेंट करके जरूर बताना और ऐसी ही इंट्रेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल अन्दोन फैक्ट सिंद्री को सब्सक्राइब कर दो और घंटे को भी दबा दो तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और धासू वीडियो के साथ अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद